हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा था, हमने बात की थी Percentage के बेसिक कंसेप्ट के बारे में। इस वीडियो में उन्हीं कंसेप्ट को हम आगे बढ़ाएंगे और Rakesh Yadav class note के क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपके पास। अगर किसी संख्या का सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत इसी में जोड़ दिया जाए, इसी में मतलब इसी संख्या में वापस से जोड़ दिया जाए, तो आपको चार हजार नौ सौ छप्पन बन जाता है, मतलब प्राप्त हो जाता है। तो बताइए वास्तविक संख्या क्या है? वास्तविक संख्या मतलब जो संख्या आपकी जिसका प्रतिशत आपने लिया है सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत, वो संख्या क्या है? इधर देखिए, जैसा कि ये कह रहा है सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत, तो सबसे पहली बात तो आपको सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत की वैल्यू फ्रैक्शन की फॉर्म में भिन्न के रूप में पता होनी चाहिए। अगर आपको पता नहीं होगी तो आप वहां पर इसका Percentage वैल्यू निकालेंगे और वो निकालने का तरीका क्या रहेगा, तीन का सोलह से आप गुणा करेंगे, अड़तालीस अड़तालीस और दो जोड़ेंगे तो कितना हुआ पचास बट्टा में कितना तीन। अब जैसा कि आपको पता है प्रतिशत हटता है तो नीचे सौ लगता है, तो नीचे ऑलरेडी तीन है, तीन के साथ सौ लगाएंगे तो वो तीन सौ होगा, फिर ये कटेगा, फिर ऐसा इतना सब कुछ करेंगे, इतने नाटक करने के बाद में हमको वैल्यू मिलेगी वन बाई सिक्स, जिसमें काफी टाइम लगेगा और इतना हमको कुछ भी नहीं करना है, सीधी इसकी वैल्यू पता होनी चाहिए फ्रैक्शन की फॉर्म में, जो कि उस टेबल से जो कि मैंने आपको समझाई थी वहां से होती है इसकी वैल्यू एक बटा कितनी छह। तो ये इस तरीके से निकालना नहीं है, आता इसी तरीके से, लेकिन आपको इस तरीके से नहीं निकालना, आपको सीधा याद रखना है। और याद रख के हम कह सकते हैं इसकी वैल्यू हो गई कितनी, एक बटा छह। ये एक, एक बटा छह फ्रैक्शन फॉर्म में हो गया। तो अब जैसा कि मैंने आपको कहा, जब कभी भी भिन्न के रूप में Percentage होता है, फ्रैक्शन की फॉर्म में होता है, तो हम क्या बोलते हैं कि जो नीचे लिखा हुआ है वो तो हमारा रियल नंबर है, मतलब जिस पर प्रतिशत निकला है, और ऊपर जो है वो है Percentage जिसका निकला है। तो जैसा कि आपको क्वेश्चन कह रहा है, अगर किसी संख्या का सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत, इसका मतलब वन बाई सिक्स है एक तरह से, इसी में जोड़ दिया जाए तो वो संख्या क्या है हमारी, सबसे पहली बात वो संख्या है हमारी क्या, छह, और उसका सोलह से ही दो बटा तीन प्रतिशत क्या है, वो है एक। क्योंकि मैंने आपको कहा नीचे वाली संख्या होती है जिस पर प्रतिशत निकलता है और ऊपर वाली संख्या होती है जिसका प्रतिशत निकलता है। तो प्रतिशत निकला है छह पर और प्रतिशत निकला है एक का, एक छह का प्रतिशत में कितना है, सोलह से ही दो बटा तीन प्रतिशत। तो वह संख्या तो हो गई हमारी छह, छह मतलब आंसर हमारा छह नहीं हुआ है, छह इकाई छह यूनिट आप कह सकते हैं। तो छह यूनिट छह इकाई में हमने क्या जोड़ा, ये कह रहा है 4956 प्राप्त हो जाता है अगर 16 से दो बटा तीन प्रतिशत जोड़ा जाता है। तो इसका मतलब 6 का 16 से दो बटा तीन प्रतिशत कितना है, एक। तो इसका मतलब 6 में हमने क्या ऐड किया, एक ऐड किया। तो 6 में जब हमने एक ऐड किया तो कितना बना वो, सात, और सात बना और नंबर कितना हो गया वो चार हजार नौ सौ छप्पन। तो ये सात हमारी क्या है, यूनिट है, इकाई है। तो सात इकाई जो है, सात यूनिट जो है वो किसके बराबर कह सकता हूं मैं, चार हजार नौ सौ छप्पन के बराबर प्रश्न के अनुसार। तो अब सात इकाई आई आपके चार हजार नौ सौ छप्पन के बराबर। अब हम काम में लेंगे यूनिटी मेथड, मतलब क्या, एक एक नियम। एक एक नियम यूनिटी मेथड आपको क्या कहता है, जैसे कि सात इकाई का मान चार हजार नौ सौ छप्पन है, एक इकाई की बात करूं तो सेवन कहां चला जाएगा, नीचे, और जितनी इकाई आपको निकालनी है उस इकाई का मान निकालते समय वह इकाई कहां आ जाएगी, मल्टीप्लीकेशन में। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि हमारे पास पांच चॉकलेट है जो कि कितने रुपए की है, बीस रुपए की है। तो अगर आपको पूछा जाए यहाँ पर कि अठारह चॉकलेट की वैल्यू क्या होगी, तो सबसे पहले एक चॉकलेट की वैल्यू निकालेंगे। तो एक चॉकलेट की वैल्यू कैसे निकलेगी, एक चॉकलेट है तो पांच कहाँ चला गया, एक एक नियम यूनिटी मेथड से नीचे, तो बीस बटा पांच करेंगे तो एक चॉकलेट का मान आ जाएगा। अब आपको कितनी चॉकलेट के बारे में पूछा है, अठारह चॉकलेट के बारे में, तो एक का मान इतना आया तो अठारह का मान कितना होगा, मल्टीप्लीकेशन में कर लेंगे हम एटीन अठारह। ये होता है आपका एक एक नियम यूनिटी मेथड, जो कि अब हमारे आगे आने वाले सभी क्वेश्चंस में काम में आने वाला है। तो वापस आते हैं हम हमारे सवाल के ऊपर। तो सवाल के ऊपर आकर देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया है और किसके बारे में बात कर रहा है। तो आप देख सकते हैं संख्या का सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत, सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा छह। तो हमारा संख्या हो गई, आधार हो गया, यूनिट हो गई संख्या की छह यूनिट, उसमें सोलह से दो बटा तीन जोड़ना, इसका मतलब एक जोड़ना है तो वो इकाई बन रही है सात, और वो नंबर हो जा रहा है चार हजार नौ सौ छप्पन। तो सात इकाई चार हजार नौ सौ छप्पन के बराबर है, तो एक इकाई किसके बराबर होगी, four nine five six divided by seven. तो कितनी बार भाग गया, सबसे पहले सात बार, पूरा गया तो जीरो, फिर अगर देखूं तो कितनी बार गया, आठ बार। एक इकाई का मतलब आया सात सौ आठ। लेकिन आपको बात किसके लिए कर रहा है, ये बात कर रहा है किसके लिए, वह संख्या क्या होगी, वास्तविक संख्या, और वो संख्या क्या थी हमारी, छह इकाई। एक इकाई का मतलब है सात सौ आठ, तो छह इकाई का मतलब क्या होगा, तो छह इकाई के लिए सात सौ आठ का हम गुणा करवा देंगे किससे, छह से।
अब देखिएगा जब ये गुणा होता है तो इस गुणे को करने का भी एक आसान सा तरीका है। ऐसा नहीं है कि आप इस तरीके से करें बैठकर सेवन जीरो एट फिर सिक्स से मल्टीप्लीकेशन इस तरीके से, ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन टाइम लगेगा उसमें, ठीक है। तो सीधा हम कैसे कर सकते हैं इस गुणे को, इस मल्टीप्लीकेशन को देखिए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कितना ये सात सौ आठ का छह से गुणा करना है, आठ का छह से अलग कर लेते हैं, आठ का छह से करें तो कितना हुआ अड़तालीस, फिर कितना रह गया सात सौ आठ को दो टुकड़ों में बांट दिया, एक तो हो गया सात सौ सेवन हंड्रेड और दूसरा हो गया आपके एट आठ, आठ का छह से अड़तालीस अलग लिखा, सात सौ का छह से करें तो कितना होता है सात सौ का छह से छह इंटू सात बयालीस, मतलब बयालीस सौ, बयालीस सौ में अड़तालीस जोड़ लीजिए, आपका इसका मल्टीप्लीकेशन आ जाएगा। तो ये हो गया फोर टू फोर एट इनका मल्टीप्लीकेशन। तो जो आपको कह रहा है वह संख्या कौन सी है जिस पर ये सारा काम हुआ है, तो वो संख्या है चार हजार दो सौ अड़तालीस। तो इसका मतलब हमारा इसका आंसर निकला फोर टू फोर एट। अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं अभी पहला क्वेश्चन है, इसलिए आपको पूरा डिटेल में बताकर लिख रहे हैं। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे उस समय सीधा हम यही काम करेंगे, पर अभी आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाए इसलिए एक एक चीज बताइए कि वो कैसे लिखी जा रही है। ये तीन लाइन लिखने की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती, हम सीधा लिख सकते हैं फोर नाइन फाइव सिक्स, उसकी यूनिट कितनी है सेवन, वो नीचे, और जो यूनिट आपको निकालनी है जैसे कि नंबर निकालना तो उसकी यूनिट कितनी है छह, तो मल्टीप्लीकेशन में कितना सिक्स, तो सात सौ आठ का छह से मल्टीप्लीकेशन कर लिया, आंसर आ गया चार हजार दो सौ अड़तालीस। ठीक है, ये था हमारा Rakesh Yadav class note percentage का फर्स्ट क्वेश्चन। अब इसे देखिए आप, फिर बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड की। चलिए दूसरा सवाल है हमारे सामने, क्या कह रहा है दूसरा क्वेश्चन देखिएगा। अगर किसी संख्या का छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत इसी से घटा दिया जाए तो पांच हजार छह सौ सत्तर बन जाता है, तो वह वास्तविक संख्या कौन सी है। अब जैसा कि आपको पता है छह से दो बटा तीन प्रतिशत की बात कर रहा है, तो छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत को आपको सबसे पहले तो बदलना है किसमें, फ्रैक्शन में। तो फ्रैक्शन में कैसे बदलते हैं, छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत है, छह का तीन से करेंगे आप कितना अठारह, फिर अठारह और ये दो कितना बीस बटा तीन, फिर आप ये परसेंटेज हटाएंगे तो नीचे क्या लगेगा इसमें वन हंड्रेड, फिर कटेगा, फिर ये होगा एक बटा पंद्रह। तो इतना सब कुछ करेंगे जितने में तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आ जाएगा। इतना कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपको वो टेबल पता होनी चाहिए जिसके बारे में हमने बात की थी। तो उस टेबल के अनुसार जो हमने टेबल सीखी है, समझी है, उसके अनुसार देखें तो छह सही दो बटा तीन प्रतिशत जो है वो छह सही दो बटा तीन प्रतिशत फ्रैक्शन में बराबर होता है एक बटा पंद्रह।
कैसे होता है तो अभी निकाल कर बताया था मैंने आपको, पर ऐसे नहीं करना, आपको वैल्यू पता रखनी है। और एक बटा पंद्रह भी कैसा आया था आपको अगर पता हो तो एक बटा जो आपकी वैल्यू थी तीन की, उसका पांच से मल्टीप्लाई करके इस तरीके से आपको बताया था। अब आप देख सकते हैं वन अपॉन फिफ्टीन हुआ है तो एक बटा पंद्रह हुआ है, तो अब हम समझ सकते हैं कि हमारा वो जो नंबर है जिस पर ये पूरा का पूरा क्वेश्चन आ रहा है वो नंबर यूनिट में कितना है, पंद्रह यूनिट, और उसका जो प्रतिशत कहा है इसने छह से दो बटा तीन, वो छह से दो बटा तीन प्रतिशत जो है यूनिट में कितना है वो है आपका वन है। ठीक है यहाँ तक। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगर किसी संख्या का छह से दो बटा तीन प्रतिशत मतलब एक बटा पंद्रह जिसे हम कहते हैं, इसी से घटा दिया जाए तो आप देख सकते हैं वो नंबर क्या है पंद्रह, और उसका छह से ही बटा छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत कितना एक है, तो वो हमें क्या करना है, माइनस करना है। तो माइनस करना है इसका मतलब वो यूनिट इकाई क्या हो जा रही है चौदह, फोर्टीन यूनिट, और वो यूनिट किसके बराबर है, पांच हजार छह सौ सत्तर के बराबर। अब आपको पूछ क्या रहा है, वास्तविक संख्या क्या होगी, इसका मतलब जो हमारी संख्या रियल नंबर वास्तविक जिस पर ये पूरा क्वेश्चन है उसकी इकाई अगर देखूं तो पंद्रह इकाई है, उस पंद्रह इकाई की वैल्यू आपको ज्ञात करनी है। तो वही हमारा एक एक नियम यूनिटी मेथड लगा लेते हैं। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर कि जो चौदह इकाई है वो चौदह इकाई किसके बराबर हुआ, पांच हजार छह सौ सत्तर के बराबर हुआ। क्यों हुआ, क्योंकि आप देख सकते हैं छह से ही दो बटा तीन प्रतिशत को घटाया गया, इसका मतलब एक इकाई को घटाया गया पंद्रह में से तो इकाई बनी चौदह, और वो नंबर है प्रश्न के अनुसार पांच हजार छह सौ सत्तर। अब हमारा यूनिटी मेथड एक एक नियम, पहले एक का मान निकालेंगे तो ये फोर्टीन कहाँ चला जाएगा नीचे, five six seven zero divided by fourteen, सही है यहाँ तक। तो सबसे पहले डिवाइड कर लेते हैं इसको, चौदह से पहले फिफ्टी सिक्स को देखें तो कितनी बार जाएगा, चार बार गया पूरा। तो फिर अब देखें तो अब कितनी बार जाएगा, सेवेंटी जो है कितनी बार, पांच बार, कितना बना चार सौ पांच। ये तो एक का मान आया, हमें पूछ रहा है वास्तविक संख्या के बारे में, तो वास्तविक संख्या के बारे में पूछ रहा है, इसका मतलब क्या कि आपको वो नंबर निकालना है और उस नंबर की यूनिट कितनी है पंद्रह, तो एक का मान है चार सौ पांच, तो पंद्रह का मान कितना होगा, चार सौ पांच का पंद्रह से हम क्या कर देंगे गुणा। ठीक है, अब कैसे गुणा करते हैं, या तो चार सौ पांच का पंद्रह से पूरा गुणा कीजिए इस तरीके से, और नहीं तो जो मैंने अभी आपको तरीका बताया ये चार सौ पांच है, इस चार सौ पांच के दो टुकड़े कर लीजिए, चार सौ और क्या पांच। अब चार सौ का पांच से कर लीजिए, सॉरी चार सौ का पंद्रह से कर लीजिए और पांच का पंद्रह से कर लीजिए। तो चार सौ का पंद्रह से कर ले तो पंद्रह का चार से कितना हो गया ये साठ, और ये जीरो कितने दो और।
फिर पंद्रह का पांच से कर ले तो कितना हो गया पिचहत्तर, तो इसका मतलब इनको ऐड कर लूं तो मल्टीप्लीकेशन मिल गया मुझे फाइनली कितना, सिक्स जीरो सेवन फाइव। ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ गुणा करने का एक तरीका है। अगर आपको टेबल्स भी याद नहीं होती है, वैसे तो टेबल्स याद करनी है, पहाड़े आपको याद करना है, बट इन केस याद नहीं रहते या भूल जाते हैं तो भी हम इस तरीके से कर सकते हैं। जब अभी छोटे नंबर आएंगे तब मैं आपको बताऊंगा। बड़े नंबर में भी हम ये प्रोसेस लगा सकते हैं, जो कि मैंने आपको दूसरी बार समझाया है पिछले वाले क्वेश्चन में भी और इसमें भी। क्या है आप देख सकते हैं, चार सौ पाँच का आपको मल्टीप्लीकेशन करना है पंद्रह से, तो चार सौ पाँच को ब्रेक कर लिया हमने चार सौ और पाँच में, फिर चार सौ का गुणा पंद्रह से किया तो कितना हो गया ये छह हजार, ठीक है। फिर हमने पांच का पंद्रह से किया तो कितना हो गया पिचहत्तर, तो छह हजार और पिचहत्तर को ऐड कर लिया तो ये मल्टीप्लीकेशन आ गया चार सौ पाँच का पंद्रह से छह हजार पिचहत्तर। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर हम देख सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आया आपके पास कितना, सिक्स जीरो सेवन फाइव, ठीक है। ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। इसे देखिए, फिर बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन। क्या कहता है तीसरा क्वेश्चन देखिए। तीसरा सवाल आपको कह रहा है अगर किसी संख्या का ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत इसी में जोड़ दिया जाए तो नौ सौ बन जाता है, तो वास्तविक संख्या क्या है। अब जैसे ये दो क्वेश्चन में हम थोड़ी डिटेल में लिखते हुए आए हैं, अब थोड़ी डिटेलिंग कम करेंगे, मतलब जो एक एक लाइन लिख रहे थे वो इस तरह से ना लिखकर तीनों लाइनों को एक साथ लिख लेंगे। क्या होगी वो भी आपको समझाते हैं, समझते हुए लिखेंगे। देखिएगा जैसा कि आपको कह रहा है ग्यारह से ही एक बटा नौ प्रतिशत, तो ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत है। सबसे पहली बात इसकी फ्रैक्शन वैल्यू जो कि हमें पता है कितनी होती है, एक बटा नौ, ठीक है। यहां तक ये हो गया वन बाई नाइन। अब जैसा कि आपको पता है वन बाई नाइन है तो जो वो नंबर है वो नंबर यूनिट में कितना है नौ, और उसका ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत कितना है एक। अब प्रश्न क्या कह रहा है आपको, किसी संख्या का ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत इसमें जोड़ दिया जाए, इसका मतलब नौ का ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत कितना है एक, तो वो जोड़ दिया जाए तो इसका मतलब जोड़ने पर इकाई कितनी बन जाएगी हमारे पास दस, तो हमें कितना मिलता है नौ सौ। तो वही सारी की सारी कहानी कि दस इकाई नौ सौ के बराबर तो एक इकाई नौ सौ बटा दस के बराबर। फिर हमें पूछा क्या है संख्या, और संख्या कितनी है नौ, तो फिर मल्टीप्लीकेशन में कितना नौ। तो मैं कह सकता हूं कि जो ये दस इकाई आई है, क्योंकि ग्यारह से एक बटा नौ जुड़ा है, ग्यारह से एक बटा नौ मतलब एक इकाई जुड़ी है नौ में, तो ये बनी है कितनी आपके सामने इकाई दस, जो कि आपको रिजल्ट दे रही है कितना नौ सौ। एक इकाई का मान कितना हुआ नौ सौ बटा में कितना दस, ये तो एक का मान हुआ। क्या हमें एक इकाई एक यूनिट की वैल्यू निकालनी है? नहीं, हमें निकालनी है क्या वास्तविक संख्या, उस जो नंबर है जिस पर ये पूरा क्वेश्चन बेस है, जिसके ऊपर ये प्रतिशत निकल रहा है, उसका मान निकालना है। तो उसके लिए मैं इकाई देख सकता हूं कितनी है नौ, तो एक के लिए ये है तो नौ के लिए कितना होगा, तो इसका हम गुणा करवा देंगे किससे, नौ से।
जीरो से जीरो गया, आंसर आ गया 810। तो वो नंबर कितना आपका 810810। ठीक है, चलिए इसे देखिए, फिर बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की। क्या कह रहा है क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आपको कह रहा है अगर किसी संख्या में चौसठ सिक्सटी फोर जोड़ दिया जाए तो संख्या का एक सौ सत्तावन से एक बटा सात प्रतिशत बन जाता है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिएगा एक सौ सत्तावन से एक बटा सात प्रतिशत, तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वैल्यू कुछ बड़ी निकल कर आई है। इतनी देर तक वैल्यू आपको 100 से कम दिखाई दे रही थी परसेंटेज में, ज्यादा आई है तो कोई बड़ी बात नहीं है, इसको भी हम कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे ध्यान से समझना। सबसे पहली इसकी फ्रैक्शन वैल्यू लानी है, तो फ्रैक्शन वैल्यू कैसे लेकर आएंगे इसकी, एक सौ सत्तावन सही एक बटा सात प्रतिशत है, 157 कंप्लीटेड वन अपॉन सेवन परसेंट है, तो इसका मतलब इसको हम लिख सकते हैं 100 प्लस सत्तावन से एक बटा सात प्रतिशत। ये बिना लिखे भी हम समझ सकते हैं, लेकिन लिख कर इसलिए समझ रहे हैं ताकि आपको समझ में अच्छे से आ जाए। तो ये हमने लिखा 100 प्लस सत्तावन से एक बटा सात प्रतिशत, तो 100 प्रतिशत का मतलब होता है कितना, एक, ये इसको हम फ्रैक्शन में बदल रहे हैं। और सत्तावन से एक बटा सात प्रतिशत है तो आपको पता है सत्तावन से एक बटा सात प्रतिशत किसके बराबर था, फोर बाई सेवन के, तो इसका मतलब ये कितना है फोर बाई सेवन, चार बटा सात, क्योंकि एक बटा सात था, चौदह सही दो बटा सात, इसका चार से गुणा करवाया था तो छप्पन सही आठ बटा सात, फिर एक इसको दिया था तो सत्तावन सही कितना आपके एक बटा सात। तो अब आप देख सकते हैं वन और फोर बाई सेवन इनको ऐड करूंगा तो ये जो फ्रैक्शन है, ये जो आपकी भिन्न है, सॉरी ये जो आपका परसेंटेज है, ये परसेंटेज बदलेगा भिन्न में, मतलब फ्रैक्शन में। तो ये कितना होगा फ्रैक्शन आपके पास सेवन, सात का एक से सात, सात में चार आपको ऐड करना है तो कितना ग्यारह, तो ये हो गया इलेवन बाई सेवन, जो कि हमने एग्जाम्पल के तौर पर समझा भी था। तो ग्यारह बटा सात आ चुका है। कुछ नहीं करना है, वन हंड्रेड से जितना ज्यादा होता है, जैसे कि ये टू हंड्रेड प्लस कुछ होता तो टू हंड्रेड प्लस कुछ होता तो टू हंड्रेड को अलग लिखते, और बचा हुआ जो फ्रैक्शन होता, जो भी वैल्यू होती उसको अलग लिखते, और टू हंड्रेड को हम टू यूनिट मान लेते और आगे जो फ्रैक्शन होता उसको टेबल में से वैल्यू लेकर हम करते। अभी आगे जाएंगे तो ऐसा ही मान, ऐसी वैल्यूज भी आएगी। तो इसमें देखूं तो ये हो गया इलेवन बाई सेवन। अब आप देख सकते हैं हमारा जो नंबर है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का नंबर तो क्या है सेवन, और उसका जो एक सौ सत्तावन से एक बटा सात प्रतिशत है वो क्या है आपके ग्यारह। ठीक है, नीचे आता है आपके क्या जिस पर आप क्वेश्चन कर रहे हैं, मतलब पूरे सवाल का, पूरे क्वेश्चन का बेस जिस जिस नंबर के बारे में पूरी ये बात हो रही है वो, और ऊपर आता है जितना उसका परसेंटेज कह रहा है वह। अब देखिएगा क्या कह रहा है, अगर किसी संख्या में चौसठ जोड़ा जाए तो वो संख्या यूनिट के तौर पर कितनी थी, सात, फिर यूनिट के तौर पर सात थी, अब यूनिट के तौर पर ग्यारह बन गई, इसका मतलब कितना जुड़ा इसमें, तो इसमें जुड़ा आपके कितना, चार। यूनिट के तौर पर कितना जुड़ा, चार, और नंबर के तौर पर कितना जुड़ रहा है, चौसठ। तो वही सारी की सारी बात कि चार यूनिट जो है वो किसके बराबर है, चौसठ के, तो फिर एक यूनिट किसके बराबर होगी, चौसठ बटा चार के। फिर हमें पूछ क्या रहा है, उस संख्या का मान, तो उस संख्या के लिए यूनिट कितनी है, सात, तो एक का मान इतना है, तो हमें किसका मान निकालना है, सात का, तो मल्टीप्लीकेशन में कितना लिख देंगे हम, सेवन। तो सेवन मल्टीप्लीकेशन में लिख लेते हैं, तो सेवन मल्टीप्लीकेशन में अगर लिखा हमने तो इसका आंसर आ गया, ये कितनी बार गया, सोलह बार। अब सोलह का सात से गुणा करना है, जैसा कि मैंने आपको कहा कि हम मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं दूसरे तरीके से भी, और अगर सोलह की टेबल याद है, पहाड़ा याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इस सोलह के टुकड़े हम कर सकते हैं क्या, दस और छह। फिर उसका सात से गुणा करना है तो सेवन से मल्टीप्लीकेशन करें इसका, तो ये हो गया सेवेंटी और ये हो गया कितना, फोर्टी टू, तो सेवेंटी और फोर्टी टू को ऐड कर लेते हैं तो ये हो गया आपके पास एक सौ बारह, ठीक है। और नहीं तो आप सीधा अगर मल्टीप्लीकेशन करते हैं सोलह का सात से तो और भी अच्छी बात है, अगर टेबल याद नहीं है तो सोलह को हम ब्रेक कर सकते हैं दस और छह में, फिर सात से गुणा करना, दस का सात से सत्तर, छह का सात से बयालीस, सत्तर और बयालीस को ऐड किया तो कितना आ गया, एक सौ बारह। चलिए दोस्तों, अभी तक हमने जो देखा वो आपके लिए काफी यूजफुल रहा होगा, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आने वाले आगे जितने भी Rakesh Yadav class note के वीडियो है वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो हमने कुछ अभी जानकारी ली परसेंटेज के बारे में, आगे की बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.